साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मजामा केम छो, कसा आहेत? मुस्कुराते रहा करो, कोई टेंशन नहीं करनी। जब तक जिंदा हूँ वॉइस ऑफ defence को जिंदा रखूँगा। साथियों defence के वो बिंदु बताऊंगा, बस आपको अटैकिंग मोड पे आना है, लड़ाई के लिए तैयार रहना है और सब कुछ छोड़ दो ईश्वर पे और इंडियन लॉ पे, जीत हमारी निश्चित होगी। साथियों इसी अनुक्रम में मैं सेक्शन 138 NI act, जिसको Hindi में कहेंगे परक्राम्य अधिनियम, के अनुक्रम में एक नया कंसेप्चुअल वीडियो लेकर आया हूं, जहां पर मैं डिस्कस करूंगा success story of the accused, कि अक्यूज ने ऐसा क्या दाव पेच खेला वो जीत गया। और अगर हम भी प्रोस्पेक्टिव अक्यूज्ड या अक्यूज बनने वाले हैं सेक्शन 138 NI act में, जिसको सामान्य तौर पर हम कहते हैं चेक के मुकदमे, तो वहाँ पर क्या दाव पेच हमें लेकर रखने हैं कि हमारा defence जो है प्रॉब्लाइज हो जाए और हम ईजिली इनिशियल स्टेज पर या ड्यूरिंग ट्रायल जो है वो एक्विट हो जाए। साथियों दो बातें आप गांठ बांध लो, लिख लो कागज़ पे, घबराने का नहीं है अपने को। सबसे पहली बात, अक्यूज्ड को अपना केस बियॉन्ड रीजनेबल डाउट साबित नहीं करना है। ये बियॉन्ड रीजनेबल डाउट होता क्या है, इसको समझना होगा। सेक्शन 101 इंडियन एविडेंस एक्ट, भारतीय साक्ष्य अधिनियम, ये स्पष्ट करता है कि जो कोई व्यक्ति आरोप लगा रहा है उसको अपना प्रकरण साबित करना होता है। चूँकि आरोप कौन लगा रहा है आपके ऊपर? परिवादी। तो परिवादी को ही अपना केस प्रूव करना होता है। इनिशियल बर्डन जो है वो परिवादी पर है। अगर परिवादी अपना केस साबित कर लेता है तो ही उसको फ़ायदा होगा। अक्यूज़ की कमज़ोरी, अक्यूज़ का वीक defence, अक्यूज़ का नो defence किसी भी रूप में परिवादी को सहायता नहीं पहुंचाता है। इस संबंध में आप चाहें तो एक अथॉरिटी है, उसको अभी आप नोट कर लें, ताकि जब आगे समझाऊंगा तो कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। अथॉरिटी का जो साइटेशन है वो है मदर वर्सेस रैनी 2013 SCC सुप्रीम कोर्ट केसेस, किताब का नाम हो गया, पेज नंबर है 327, कि इनिशियल बर्डन जो है वो परिवादी पर है उसके केस को प्रूव करने का। अगर वो केस प्रूव नहीं कर पाता है तो किसी भी रूप में वो बेनिफिट क्लेम नहीं कर सकता। क्लियर हो गई बात? ये सिंपल सी बात है। और दूसरी इंपॉर्टेंट अथॉरिटी जो है आप नोट कर लीजिए, 2022 वॉल्यूम 1 NIJ, किताब का नाम है negotiable instrument judgments, page number 1 supreme court. इसमें यह स्पष्ट किया गया है कि अक्यूज को अपना defence साबित करना है बाय प्रीपोंडेंस। अगर संभावनाओं पर वो अपना defence ले आता है तो ईजिली वो प्रोसिक्यूशन के केस में डाउट्स क्रिएट कर सकता है। अब यहाँ अपन एक स्मॉल सी स्टोरी जो है डिस्कस करेंगे और उस स्टोरी को अपने केस से जो है हम करेंगे कोरिलेट, क्योंकि बेसिकली ये सक्सेस स्टोरी है, बेसिकली एक केस स्टोरी है, तो समझने में जो है हमें काफ़ी ईजी रहेगा। मान लीजिए मेरा एक हाथ जो है ये है ए और दूसरा हाथ जो है ये है बी। ये तो परिवादी है और ये कौन है? अक्यूज्ड। क्लियर है? अब केस क्या था कि परिवादी ने एक केस दायर करा कोर्ट में कि साहब मैंने बी को पैसे उधार दिए और बी ने उसके पेटे मुझे एक चेक दिया और ये चेक जो है बाउंस हो गया और अल्टीमेटली मैंने नोटिस दिया, नोटिस भी जो है सर्व हो गया और मुझे पैसे नहीं दिए गए, जिस कारण अब आप आरोपी पे कार्रवाई कीजिए और मुझे चेक राशि की दुगनी राशि दिलाइए और आरोपी को जो है वो जेल भेजिए। कितना आसान लगता है कहना। इसको कहते हैं सामान्य मंदबुद्धि ज़िंदगी। ये हर चैप्टर में ही दिखेगा आपको कि भाई पैसे लिए, चेक दिया, चेक लगा दिया, cheque bounce हो गया, अल्टीमेटली केस फाइल कर दिया। इतना ही आता है प्रोसिक्यूशन को, क्योंकि उनका दायरा जो है छोटा है। कुएं के मेंढक के बेचारे क्या करें, इतना ही टर्टर कर पाएंगे। अब आती है डिफेंस की बारी ठोकने की। यहाँ पर क्या डिफेंस अभी का, एक कैटेगराइज डिफेंस ले लिया उसने कि जी मैंने तो उधार लिए पैसे, कौन मना करा कि मैंने उधार नहीं लिए हैं, पर मैंने उधार लिए हैं सिर्फ छोटा अमाउंट, और उस छोटे अमाउंट को इसने कर दिया मैनिपुलेटिव। और अक्सर आपके साथ भी यही होता है जो बी के साथ हुआ कि उदाहरण के लिए इस केस में 4 लाख रुपए का ट्रांजेक्शन बताया ए ने बी के अगेंस्ट, और बी का ये कहना कि ट्रांजेक्शन सिर्फ अस्सी हज़ार रुपये का, ये अपन एक थ्योरी मान लेते हैं। पर उस अस्सी हज़ार में इस भाई ने क्या करा कि अपने वकील की फ़ीस, प्रोसीडिंग की फ़ीस, इंटरेस्ट, भविष्य में होने वाले खर्चे सब जोड़ लिए और अल्टीमेटली ये केस जो है दायर कर दिया। अब उसका ये कहना है कि मैंने समय समय पर इसके खाते में जो है कुछ ना कुछ अमाउंट ट्रांसफ़र किए और मैंने इंटरेस्ट सहित जो है एक पर्टिकुलर अमाउंट जो है वो पे कर दिया। इस केस में कितना है वो 2 लाख रुपए। इसके बाद जो है ये मेरे घर पर आता है और मुझे डराता धमकाता है और उस समय मुझसे कुछ चेक्स पर साइन करा के जो है ले जाता है। और उसने अपने डिफेंस पॉइंट को साबित करने के लिए एक रिपोर्ट भी जो है दर्ज कराई सेक्शन 323 आईपीसी के अंदर। बड़ी आसान सी कंप्लेंट है कि भाई आए, गाली गलौज करी, मारा पीटा, और 323 आईपीसी में आपको विशिष्ट एविडेंस की ज़रूरत नहीं पड़ती है अगर ऐसा केस फाइल होता भी है। सिंपल जो है 3 बयान करा दो, एक डॉक्टर के बयान करा दो और डॉक्टर का पर्चा जो है एग्जिबिट करा दो और ये शो कर दो कि मेरे को जो है इसने इंजरी कॉज करी, मुझे असॉल्ट किया और मुझे सिंपल जो है हर्ट हुआ, मुझे पेन हुआ, सफिशिएंट है प्रसंज्ञान के लिए, जैसा इस केस में हुआ। और अल्टीमेटली इसने ये साबित करने का प्रयास किया डिफेंस पॉइंट से कि जो बातें बता रहा हूँ वो वास्तव में एग्जिस्ट हैं और उसके समर्थन में मेरे पास कोर्ट की एक प्रॉपर प्रोसीडिंग्स है। डिफेंस को इसने प्रोबलाइज करने की कोशिश करी। मामला जब कोर्ट तक गया और सारी बातें इसने डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से रखी और ट्रायल कोर्ट ने इसकी सारी बातों को प्रोबलाइज माना और अल्टीमेटली कंसर्न्ड अक्यूज को जो है एक्विट कर दिया। मामला जो है हाई कोर्ट तक पहुंचा और हाई कोर्ट ने जो है बरी का फैसला पलट दिया कि चेक देना मानते हो, चेक पे सिग्नेचर मानते हो और जो कंसिडरेशन अमाउंट है या जो अमाउंट चेक पे लिखा हुआ है जिसको हम कहेंगे कंसिडरेशन अमाउंट, वो जो है साबित हो गया, अल्टीमेटली यू आर लाइबल।
मामला जो है फिर सुप्रीम कोर्ट तक गया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा भाई ट्रायल कोर्ट का जो जज था उसने सही माइंड अप्लाई करा बनस्पत जो हाई कोर्ट का जज था। ट्रायल कोर्ट के जज ने दो बातों को स्पष्ट रूप से लिखा है कि परिवादी को ही अपना केस प्रूव करना है बियॉन्ड रीजनेबल डाउट और अक्यूज को अपना केस प्रोबलाइज करना है। अगर अक्यूज अपना केस प्रोबलाइज कर पाता है तो डेफिनेटली वहाँ पर उसके जीतने की स्थितियाँ बढ़ जाती है। यहाँ पर क्या डिफेंस था? पहली बात तो आए, मारपीट किया और उसकी एक प्रॉपर रिपोर्ट थी और प्रॉपर कोर्ट का प्रसंग ज्ञान था, क्लियर हो गया। दूसरा प्रॉपर डिफेंस कि हमने खातों में रुपए जमा कराए। जब परिवादी से इस बारे में क्वेश्चन पूछे गए तो परिवादी कहता है मुझे पता ही नहीं। और अल्टीमेटली ये दोनों ही चीज़ें परिवादी पक्ष के लिए घातक साबित हो गई। तो यही चीज़ें हमें सिखाती है कि डिफेंस लेना कैसे है। अब आपके साथ प्रॉब्लम क्या आती है कि जब आप किसी को चेक दे के बैठ जाते हो तो आप सो जाते हो, अरे चेक दे दिया देखा जाएगा जब केस करेंगे, फिर उसका आता है नोटिस, फिर आप सो जाते हो, अरे देखा जाएगा भाई केस कोर्ट में लड़ लेंगे, फिर वो कोर्ट केस करता है, फिर आपको मालूम है कि ऑफेंस बेलेबल है, अरे देख लेंगे भाई क्या फ़र्क पड़ता है। आपकी स्थिति भी जो है एक मेंढक की तरह है कि एक मेंढक को जो है पानी में रख दो तो वो कंफर्टेबल है और नीचे जो है आग लगा दो। अब आग तो अपना काम कर रही है, धीरे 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 पानी को गर्म कर रही है, पर मेंढक कंफर्टेबल जोन में है कि देखा जाएगा देखा जाएगा। और अल्टीमेटली जब वो आग बहुत ही भीषण रूप ले लेती है और पानी को जो है बॉईल कर देती है तो मेंढक जो है वो रेस्क्यू नहीं कर पाता है। अल्टीमेटली मेंढक को मरना होता है। अगर डिफेंस बनना चाहते हो तो प्रॉपर श्वान बन जाओ, कुकर बन जाओ और प्रॉपर अलर्ट मोड पे जो है आ जाओ कि जैसे ही आपने किसी को चेक दे रखा है आपको निश्चित तौर पर मालूम होना चाहिए कि ये व्यक्ति कभी ना कभी आपके चेक का दुरुपयोग खुद करेगा या किसी से करवाएगा और अल्टीमेटली आपके खिलाफ केस फाइल करेगा। तो अपने डिफेंस की आत्मा को पहले जगा दो। उसके लिए क्या है, नोटिस दे दो कि भाई आपके पास मेरा चेक है, इसका मिसयूज़ कर सकते हैं, नंबर वन। इसके साथ साथ एक फौजदारी केस भी डाल दो, क्योंकि प्रॉपर डिफेंस जो है चलाना है हमारे को, वो डिफेंस कैसा भी हो सकता है कि भाई इसने घर पर आया, मारपीट करी या मुझे जो है चोटें पहुंचाई या मेरे घर में आके फोर्सफुली जो है चेक को ले गया, प्रॉपर आप कंप्लेंट डाल दो कोर्ट में, उसके साथ में जो है बयान करा दो तो आपका डिफेंस जो है स्ट्रांग हो गया। इसके साथ साथ आप कंसर्न चेक का पेमेंट भी जो है बैंक में स्टॉप कर दो, ताकि जब ये चेक लगा तो क्या लिखा आएगा, पेमेंट स्टॉप। तो वहाँ पर एक प्रॉब्लमाइजिंग पॉइंट मिलेगा कि इसने चूंकि आपके चेक को मिसयूज़ करने की स्थिति बनाई और आपके चेक की मिसयूज होने की स्थिति थी, तो आपने प्रोटोकॉल्स को लेते हुए चेक का पेमेंट जो है स्टॉप कर दिया। तो इस तरह से हम अगर बचाव लेंगे तो निश्चित तौर पे अपने राइट्स को जो है सिक्योर कर पाएंगे। और इसके अलावा जैसा इस केस में हुआ कि कुछ अमाउंट जो है वो ट्रांसफ़र हो गया, अगर ऐसा भी प्रोटोकॉल आप लेते हैं तो आपके चेक का जब भी मिसयूज होगा या अमाउंट बढ़ा के लिखा जाएगा तो ये सारे के सारे defence पॉइंट खड़े हो जाएंगे आपको बचाने के लिए। जब प्रोसिक्यूशन इसे खंडित नहीं कर पाएगा, प्रोसिक्यूशन ये फैक्ट छुपा के चलेगा, तो निश्चित तौर पर आपको फ़ायदा मिलना ही मिलना है। यहाँ पर साथियों एक विशेष कानून सुप्रीम कोर्ट का है, Bhagwan Sahay versus state of Rajasthan. देखो कानून में भी भगवान आ गया, ईश्वर साथ है हमारे, तो वो कानून स्पष्ट कहता है कि अगर प्रोसिक्यूशन ने फैक्ट छुपा ली और डिफेंस उन पॉइंट को लेकर आता है तो प्रोसिक्यूशन तो गया, खेल खत्म, फिनिश, खल्लास।
तो यहाँ पर क्या है कि अगर कोई बात प्रोसिक्यूशन लेकर आएगा तो वो यही लेकर आएगा कि आपको पैसे दिए, आपने चेक दिया, cheque bounce हो गया, अल्टीमेटली मुझे केस फाइल करना पड़ा। इजी है, गॉट द पॉइंट. बट जब आपके पास प्रॉपर डिफेंस है कि मारपीट करी, घर में आके झगड़ा करा, चेक फोर्सफुली लेके चला गया, या मैंने कुछ अमाउंट जो है इसे खातों में ट्रांसफर कर रखा है, ये सारे फैक्ट्स कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, छुपाए गए हैं, तो कोर्ट को ये बिलीव हो जाएगा कि जो कंसर्न परिवादी है वो स्वच्छ हाथों से न्यायालय के समक्ष नहीं आया है। और बेसिक लॉ ऑफ इक्विटी है, when you are not with the clean hands the benefit will goes to you और योर क्लाइंट। तो घबराने का नहीं है, ठुकाई करनी है, सुताई करनी है, बट लीगली और प्यारपूर्वक, क्योंकि हमारा शोषण तो हम होने देंगे नहीं। और वॉइस ऑफ डिफेंस का काम यही है कि डिफेंस को सुरक्षित रखना और डिफेंस को जो है बचा के रखना। तो साथियों, मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।